sapna choudhary का मौत की अफवाहों पर ऐसा रिएक्शन। अफवाहें शोबिज में काम करने वाले सेलेब्स की जिंदगी का हिस्सा है। आमतौर पर सेलेब्स इस बात के आदी हो जाते हैं कि उन्हें अफवाहों से पार कैसे पाना है, लेकिन कई बार ये अफवाहें हद से पार हो जाती है और सेलेब्स के फैंस और उनकी करीबियों को भी डिस्टर्ब कर देती है। हाल ही में कुछ ऐसा हुआ जब हरियाणवी डांसर sapna choudhary के निधन की खबर सोशल मीडिया पर फैल गई। दरअसल पिछले दिनों ऐसी afwah उड़ गई थी कि सपना की सिरसा हरियाणा के पास रोड accident में मौत हो गई है। इस खबर को सुनकर सपना के फैंस और उनके करीबियों की नींद उड़ गई थी। हालांकि जल्द ही मालूम चल गया कि सपना बिल्कुल ठीक है और तब जाकर सबने राहत की सांस ली। लेकिन सपना ने एक इंटरव्यू में इस afwah से जुड़ी कुछ बातें शेयर की। सपना ने कहा कि जैसे ही मेरे निधन की afwah फैली, मुझे अपने परिवार वालों के हर तरफ से फ़ोन कॉल्स आने लगे। ये चीज़ मेरी फैमिली के लिए बहुत ही अपसेट करने वाली थी। उन्हें समझ नहीं आया कि वह इसे कैसे डील करे। इस प्रोफेशन में हमें हर तरह की afwah से जूझना पड़ता है, लेकिन कुछ तो बेहद अजीबो-गरीब होती है। मुझे समझ नहीं आता कि लोग ऐसी झूठी खबरें कैसे फैला देते हैं, जिसका असर केवल उस व्यक्ति पर ही नहीं बल्कि उसकी पूरी फैमिली पर भी पड़ता है। जरा सोचिए कि किसी पेरेंट को ये कॉल मिले और लोग पूछे कि क्या आपकी बेटी की डेथ हो गई है, तो उन्हें कैसा लगेगा। सपना ने कहा कि पता नहीं कि क्या किसी galatfehemi के चलते ऐसा हुआ। सपना ने कहा एक सिंगर की मौत हुई थी और लोगों ने समझ लिया कि वह सिंगर मैं हूँ। ये दुखद है कि उस सिंगर की मौत हुई, लेकिन मुझे लगता है कि बेहतर होता अगर ये कंफ्यूजन ना हुआ होता।